दोस्तों, अगर आपने voter I'd card बनवाया है लेकिन अभी तक आपको जो है voter I'd card नहीं मिला है, मतलब किसी कारण से voter I'd card आपके घर तक नहीं पहुंचा है, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं e voter I'd card आप जो है किस तरह से download करेंगे, उसका प्रोसेस क्या है। तो दोस्तों, जिस तरह से आप जो है ई आधार कार्ड download करते हैं, जिस तरह से आप जो है ई पैन कार्ड download करते हैं, तो उसी तरह से दोस्तों आप जो है e voter ID card भी download कर सकते हैं अपने मोबाइल से ही। उसका कंप्लीटली प्रोसेस आपको आज के इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल बनाए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलते रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस कमाल की वीडियो को। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको जो है N V S P dot in इस वाले पोर्टल पर आपको आ जाना है। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। जैसे ही आप वहां पर क्लिक करोगे तो आप जो है इस वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। अब दोस्तों यहाँ पर जो है अगर आपने फर्स्ट टाइम लॉगिन किया है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको आपका आईडी पासवर्ड बनाना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर आपको सिंपली लॉगिन वाले बटन पे प्रेस कर देना है। तो जैसे ही आप लॉगिन वाले बटन पे प्रेस करते हो तो यहाँ पर आपको यूजर आईडी पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा। आप अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो यहाँ पर आप जो है don't have account registered and a new user, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है ना। तो आपसे यहाँ पर मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। उसके बाद इस वाले कैप्चा को फिल करेंगे एंड सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है एंड वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरह का एक छोटा सा फॉर्म ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर अगर आपके पास में voter I'd card number है तो आप I have EPIC number पे क्लिक करेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, आपके पास voter I'd card नहीं है, तो आप जो है यहाँ पर I don't have EPIC number यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको आपका नाम लिख देना है, यहाँ पर आपको आपका लास्ट नेम सरनेम लिख देना है, यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी इंटर कर देना है, यहाँ पर आपको पासवर्ड बना लेना है और उसी पासवर्ड को आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद आप सिंपली रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आप देख रहे हैं कि आपका पासवर्ड यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट कर दिया गया है। अब आपको क्या करना है, लॉगिन वाले बटन पे प्रेस करना है। तो आप जो है दोबारा से इसी वाले पेज पर आ जाओगे। अब दोस्तों यहाँ पर आ जाने के बाद आपको जो है आपका यूजर आईडी इंटर करना है या मोबाइल नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपना पासवर्ड इंटर करेंगे, इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करेंगे एंड लॉगिन करेंगे। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं आपको लॉगिन का बटन अब यहाँ पर दिखाई नहीं देगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो है आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहीं पर आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है download ई इपिक, ठीक है ना। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो है इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपके पास में अगर वोटर आईडी नंबर है तो आप यहाँ पर अपना voter आईडी नंबर इंटर करेंगे। और अगर आपके पास में रेफरेंस नंबर है, जैसे कि आपने अप्लाई किया था और आपको voter I'd card नहीं मिला है, तो आपके पास में जो स्लिप है, जो रेफरेंस नंबर होता है, आप वो रेफरेंस नंबर यहाँ पर इंटर करेंगे, ठीक है ना। उसके लिए सबसे पहले आप जो है यहाँ पर रेफरेंस नंबर को सिलेक्ट करेंगे। तो हमारे पास में जो है इपिक नंबर है, लेकिन हमारे पास इपिक कार्ड नहीं है, तो हम यहाँ पर इपिक नंबर से इपिक कार्ड को download करेंगे। तो यहाँ पर जो है आप voter I'd card का नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पर आपको जो है स्टेट सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका स्टेट हो, ये सारे स्टेट में ये सेवा लाइव कर दी गई है। तो जैसे कि मैं मध्य प्रदेश से हूँ तो मैंने यहाँ पे मध्य प्रदेश सिलेक्ट कर लिया।
उसके बाद आपको सर्च वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सर्च वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का प्रोसेस होगा एंड आप यहाँ पर नीचे देख पा रहे हैं कि आपको जो भी कैंडिडेट है उसकी यहाँ पर डिटेल दिखाई देगी। जैसे कि यहाँ पर आपको इपिक नंबर दिखाई देगा, यहाँ पर आपको नाम दिखाई देगा, यहाँ पर रिलेटिव का नाम दिखाई देगा, यहाँ पर स्टेट दिखाई देगा और यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर दिखाई देगा, ठीक है ना। मैंने इसको सिक्योरिटी रीजन के कारण ब्लर किया है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेंड ओटीपी का, तो आप सिंपली सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना है एंड आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे।
तो जैसे ही आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ओटीपी वेरिफिकेशन डन सक्सेसफुली, ठीक है ना। आपको इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल कर देना है। तो चलिए हम इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर download ई का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो है आपका voter ID card download होने लगता है, जैसे कि आप नीचे की तरफ देख रहे हैं। और आपको यहाँ पर जो है एक मैसेज शो होगा, कंग्रेचुलेशन your ई EPIC, और यहाँ पर आपको जो नंबर शो होगा आप यहाँ पे देख रहे हैं सक्सेसफुली जनरेटेड, ठीक है ना। उसके बाद आपका जो voter I'd card है इस तरह से कुछ दिखने लगता है। मैंने इसको थोड़ा सा ब्लर किया है सिक्योरिटी रीजन के कारण। तो यहाँ पर जो है आप इसका प्रिंट निकाल सकते हैं एंड यहाँ पर आप इसका pocket e voter ID card भी बना के रख सकते हैं। ये भी आपको जो है सभी जगह पर काम आने वाला है, जैसे कि आपका ई आधार कार्ड काम आता है, जैसे कि आपका ई पैन कार्ड काम आता है।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपना voter I'd card यहाँ पे download कर सकते हैं। ये उसका कंप्लीटली प्रोसेस था। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक अपना voter I'd card अपने मोबाइल से लिंक नहीं किया है तो इस वीडियो को देख के आप अपना voter I'd card अपने मोबाइल से लिंक कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।